सो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आप किस तरीके से Tpin को जनरेट कर सकते हैं एंड उसे आप किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। जैसे कि दोस्तों मैंने paytm money से एक स्टॉक्स को बाय किया था। दोस्तों अगर आप अपने स्टॉक्स को उसी दिन सेल कर देते हैं तो Tpin की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर वहीं पर बात की जाए कि दोस्तों आप अपने स्टॉक्स को दूसरे दिन सेल करते हैं तो दोस्तों आपका जो स्टॉक्स रहता है पोर्टफोलियो में चला जाता है, यानी कि आपको होल्डिंग्स में आपका स्टॉक जो रहता है देखने को मिलता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ से मैं अपने स्टॉक्स को सेल करना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपसे Tpin मांगा जाएगा, बट आपको Tpin पता नहीं है कि आपका Tpin kya hai. दोस्तों जब आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको मेल में एक Tpin भेजा जाता है। अगर आपको पता नहीं है तो किस तरीके से जनरेट करेंगे। दोस्तों आप लोग यहाँ से भी अपने Tpin को जनरेट कर सकते हैं। नीचे साइड यहाँ पर देख सकते हैं click here to generate PIN का ऑप्शन मिल जाता है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो CDSL की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे, वहां से अपने पिन को जनरेट कर सकते हैं। या फिर दोस्तों आपको अपने गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और वहां पर आपको टाइप करना है CDSL India dot com.
सकते हैं।
आप लोग यहां पर देख सकते हैं। जैसे सर्च करेंगे तो आप CDSL की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं CDSL की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। ऊपर साइड आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अगर आप अपने Tpin को चेंज करना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट करेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पर अपने Tpin को जनरेट करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे मैं जनरेट Tpin वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद सिंपल सा यहाँ पे नीचे साइड लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जनरेट Tpin का ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको BOID number डालना होगा। दोस्तों BOID number आपका जो डीमैट अकाउंट खाता संख्या होता है उसी को BOID number बोला जाता है। अगर आपको पता नहीं है तो किस तरीके से पता करेंगे। जैसे कि दोस्तों मेरा paytm money का डीमैट अकाउंट है तो सिंपल सा paytm money ऐप को ओपन करना है। जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर साइड आपको थ्री लाइन देखने को मिल जाएगी। तो एक बार आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। दूसरे नंबर में आपको इक्विटी का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। नीचे यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट का ऑप्शन मिल जाता है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट डिटेल्स का ऑप्शन शो हो जाएगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी जितनी भी डिटेल्स होगी आपको देखने को मिल जाएगी। आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डीमैट अकाउंट आईडी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। यानी कि दोस्तों आपका जो डीमैट अकाउंट नंबर है यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो इसको आपको किसी कागज़ पर लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से CDSL की वेबसाइट के ऊपर आ जाना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं BOID number डालने के लिए आ जाएगा, तो आप अपने डीमैट अकाउंट नंबर यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद देख सकते हैं नीचे आपको पैन कार्ड नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है।
नीचे यहाँ पर देख सकते हैं कैप्चा देखने को मिल जाएगा। इस कैप्चे को इस बॉक्स में आपको डाल लेना है।
उस
उसके बाद दोस्तों सिंपल सा आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं आपके मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। यहाँ पे ओटीपी आ चुका है, उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और सिंपल सा नीचे साइड नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं thank you देखने के लिए आ जाएगा, यानी कि आपका जो tpin है जनरेट हो चुका है, आपको मैसेज भी आ जाएगा। जैसे मैसेज ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो tpin है जनरेट हो चुका है, आ चुका है three six two five double two. मेरा जो छः अंकों का tpin है ये मैसेज में मुझे शो हो चुका है। अब दोस्तों बात करते हैं कि tpin को किस तरीके से चेंज किया जाता है। तो दोस्तों आपको दोबारा से उसी वेबसाइट के ऊपर आ जाना है। यहाँ पे चेंज tpin वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं चेंज tpin का ऑप्शन आपको शो हो जाएगा। आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको B O I D number डालना है, यानी कि दोस्तों आपका जो डीमैट अकाउंट नंबर है उसको यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर देख सकते हैं पैन कार्ड नंबर डालने के लिए आ जाएगा, तो आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। नीचे यहाँ पर कैप्चा देखने को मिल जाएगा, इस कैप्चे को इस बॉक्स में डालेंगे। उसके बाद सिंपल सा आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं आपके मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे ओटीपी आ चुका है, इस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद सिंपल सा आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नया tpin बनाने के लिए आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपने छः अंकों का tpin बना लेना है अपने हिसाब से। उसके बाद नीचे यहाँ पे कंफर्म tpin में उसी tpin को डालेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो tpin है अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है, यानी कि आपने जो अभी tpin बनाया है, चेंज किया है, वो अपडेट हो चुका है।
उसके बाद दोस्तों आप अपने tpin को स्टॉक्स को सेल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सो I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।